ओम नमस्यवाई भक्तों मैं देख रहा हूँ कि आज कल जितने भी मेरे पास केस आ रहे हैं वो mostly पती को लेकर हैं जो पती हैं वो बहुत बिगड़ते जा रहे हैं पत्नियों की बातें नहीं सुन रहे इसलिए मैंने एक ऐसा अच्चू कुपाई खोज निकाले आपके लिए जिससे कि आपके पती आपके वश में रहेंगे और कहीं नहीं जाएंगे तो ये एक छोटा सुपाई मैंने किसी पर करके देखा था उसके बाद मुझे विश्वास हो गया कि ये जो तंत्र है ये बहुत ही सटीक है और इस तंत्र को मैं अपने आने वाली पुस्तक में भी इसको दूसरे या तीसरा स्थान दूँगा तो आपको बस करना इतना है कि जब भी अमवस्या हो पूर्णीमा हो खोली देवाली उसकी रातरी या फिर दूपहर के बारा बजे आप ये कर सकते हो इसको करने की विधी बड़ी ही सिंपल है लेकिन इसको आप किसी पंडित से नहीं तांतरिक से कराएं तो जज्यादा बहतर है पंडित को ये विधी नहीं आती होगी उसलिए तांतरिक से करानी बहतर होगी आप ऐसा करें पांच छे या फिर साथ नारियल सूखे हुए ले और तामबे पीतल की एक गड़वी ले उसके उपर उनको रख दे और उस गड़वी में साथ परकार के अनाज दोनों की फोटो शहद और थोड़ा सा गंगा जिल मिलाकर उसमें फोटो और शहद डाल दे अब इसके बाद क्या होगा कि जैसे ही आप इसमें फोटो डालेंगे उसके बाद आपको मंतर उसमें बोलना शुरू करना है क्लेम काम देवाई नमा जितनी आप इसकी ज़्यादा संख्या बढ़ा सके वहाँ पर बैठकर इस मंतर का जाब केजएगा जितना ज़्यादा हो सके और इसके बाद उन सारे गड़वों को पानी में बहा दीजे यह मैं आपको बता दूं कि ये पूर्ण पंडित ही कर सकते हैं आप अकेले इस प्रयोग को कभी ना करें जब जान पर बनाई हो या फिर रिष्टा बिल्कुल ही टूटी का गार पर हो तब आप इसको कर सकते हैं लेकिन मैं सज़ेस्ट करूँगा कि आप किसी के सलाहले किसी योग्य तांत्रिक को ढूंडे वो आपके तांत्र कर फिर बिगड़ता ही गया इसके बाद जो है आपके जीवन में शुबता आएगी जितने भी आपके रिलेशन से रिलेटेड जितने भी कार हैं वो सारे अच्छे होते जाएंगे जहां बाते बिगड़ रही थी वह बनने शिरू हो जाएंगे तो इस प्रयोग को कीजिए और इसमें अपनी डीटेल्स मुझे भीजेगा और फिर मुझे बताईया कि कितने दुनों में इसने आपके लिए काम किया धन्यवाद झालश में अच्पोफज भीजेगा झालश तो इस प्रोई दिरू प्रोच एल वालश मुझे जुनों मुझे धन्यवाद